Hello friends, मेरा नाम Paresh Solanki है। मैं एक एक्सपोर्टर हूँ and export import business mentor हूँ, जहाँ पे मैं लोगों को Export करने में हेल्प करता हूँ। यहाँ पे वीडियो में आपको बताऊंगा export import का business कौन-कौन कर सकता है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बता दूं आपको, यहाँ पे कोई भी पर्सन export import business कर सकता है। कंडीशन यहाँ पे ये है कि आपका माइंडसेट होना चाहिए कि आपको आगे बढ़ना है, export import business करना है एंड यहाँ पे आपको मेहनत करना पड़ेगा। देखिए, मेहनत के बिना यहाँ पे कुछ नहीं मिलता है। तो यहाँ पे मैंने लोगों को फोर कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया है। जैसे कि आप student हो तो आप कैसे Export business कर सकते हो, आप जॉब करते हो तो आप कैसे Export business कर सकते हो, आप housewife हो तो आप कैसे Export business कर सकते हो, एंड आप एक बिजनेसमैन हो तो आप कैसे Export business कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूं कि Export का फॉर्मूला क्या है। यस, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है कि कोई भी पर्सन जो है Export business करना चाहता है तो उसको फॉर्मूला पता होना चाहिए, उसको स्टेप पता होना चाहिए। तो यहाँ पे Export आपको करना है तो सेवन स्टेप है जो यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिकली बताता हूं, जिसको आपको पता चले कि आपको फ्यूचर में क्या काम करना है, कौन से कौन से स्टेप को फॉलो करना है। एंड वो स्टेप बताने से पहले यहाँ पे एक इंफॉर्मेशन आपको दे देता हूँ। यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है, आप डायरेक्ट अपना खुद का Export business कर सकते हो या तो फिर आप joint venture strategy में काम कर सकते हो। तो दोनों चीजें कैसे करना है एंड किसके लिए कौन सी चीज बेस्ट रहेगी, मतलब कि आपको अपना खुद का डायरेक्ट Export business शुरू करना चाहिए या फिर आपको joint venture strategy में वर्क करना चाहिए। Joint venture strategy के अंदर विदाउट Investment भी आप Export का business कर सकते हो। कैसे कर सकते हो मैं आगे आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे seven step export import business के कौन से है मैं आपको बताता हूं। तो फर्स्ट है Business Setup. यस, तो सबसे पहले आपको business शुरू करना है तो आपको Business Setup करना रहेगा। सेकंड है प्रोडक्ट Selection. यस, आपको राइट प्रोडक्ट जो है स्वॉट एनालिसिस करके सिलेक्ट करना है। मैं हमारा जो ट्रेनिंग रहता है या हमारा मेंटरशिप प्रोग्राम रहता है उसमें प्रैक्टिकली स्वॉट एनालिसिस का फ्रेमवर्क कैसे यूज करना है, कोई भी प्रोडक्ट जो है वो प्रॉफिटेबल रहेगी कि नहीं रहेगी, उसका फिजिबिलिटी क्या है, वो पूरा जो है मैं पढ़ाता हूं एंड प्रैक्टिकली मैं सिखाता हूं। तो तब जाके राइट प्रोडक्ट यहाँ पे सिलेक्ट होता है। तो प्रोडक्ट सिलेक्ट करना है। उसके बाद थर्ड है Country Selection, कहां पे Export करना है। उसके बाद फोर्थ है International Marketing. बायर फाइंड करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, मार्केटिंग करना पड़ेगा। तो फोर्थ पॉइंट है International Marketing. फिफ्थ पॉइंट है बायर फाइंडिंग। यस, कि बायर को फाइंड करना है। सिक्स पॉइंट है बायर Convincing. यस, बायर को फाइंड करके उसको कन्विंस करेंगे तब तो एडवांस पेमेंट देगा ना। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। एंड जब एडवांस पेमेंट देगा उसके बाद सेवन स्टेप जो है वो है लाइक Export प्रोसेस, फिर कंटेनर भर के गुड्स को Export कर देना है। तो जब भी आप Export करना चाहते हो तो ये सेवन स्टेप जो है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं student की। तो आप student हो तो आप Export business कैसे शुरू कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए, आप student हो, आप कॉलेज में हो या मास्टर डिग्री में हो, आपका पढ़ाई शुरू है एंड आपको business शुरू करना। तो यहाँ पे दो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको business शुरू करना तो बेसिक Investment जो है फिफ्टी थाउजेंड टू सेवेंटी थाउजेंड या मिनिमम एक लाख रुपया चाहिए। तो आप यहाँ पे business शुरू करना चाहते हो तो बेसिक Investment वगैरह आपको लगेगा। जैसे कि आप खुद से शुरू करना चाहते हो तो आपको कंपनी वगैरह बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो है आपके पास बजट है तो आप खुद का बिज़नेस शुरू कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन आपके पास है, आप इनिशियली जो है joint venture strategy में काम कर सकते हो। कैसे? सबसे पहले आपको export import business का प्रॉपर नॉलेज लेना है, प्रॉपर सीखना है। एक बार सीखने के बाद अब आप क्या कर सकते हो कि कोई मैन्युफैक्चरर को आपको मिलना है, उसके साथ ज्वाइंट वेंचर करना है कि मैं आपकी प्रोडक्ट Export करवा के दूँगा एंड प्रॉफिट का मैं फिफ्टी परसेंट, थर्टी परसेंट या फोर्टी परसेंट लूँगा। तो आप पार्टनरशिप कर सकते हो मैन्युफैक्चरर के साथ एंड अपना बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पे आप ज्वाइंट वेंचर करोगे तो आपको Investment वगैरह भी नहीं लगेगा। तो जो लोग यहाँ पे बोलते हैं सर हमारे पास इतना बजट नहीं है, हमारे पास कोई फैमिली का सपोर्ट नहीं है, हमारे लाइक हम गरीब है, हमारे पेरेंट्स गरीब है, तो आप देखें यहाँ पे आपके पास अनलिमिटेड पोटेंशियल है एंड काम जो है अपने पोटेंशियल से होता है। तो यहाँ पे आपके पास जो है इतना बजट नहीं है, बट दूसरे रिसोर्सेज तो है ना, आपके पास अच्छा दिमाग है तो उसका यूज करके आप यहाँ पे बिज़नेस कर सकते हो। मतलब कोई यहाँ पे बोले ना मैं गरीब हूँ यहाँ पे, तो मैं आपको बता दूँ वो अपने काम की वजह से गरीब है, मतलब उसने प्रॉपरली जो है काम नहीं किया है या काम नहीं करना चाहता उसलिए वो गरीब है। जब मैंने मेरा जॉब शुरू किया था तो मैंने सिक्स थाउजेंड से मैंने जॉब शुरू किया था। जब मैंने पढ़ाई खत्म की उसके बाद मेरा जॉब लगा था तो उसका सैलरी था सिक्स थाउजेंड रुपीज। आज मैं एक घंटे का as a consultant six thousand rupees लेता हूँ। और एक बात मैं आपको बता दूं, जब मेरा सैलरी इतना था तो मैं रहता था, वो भी एक गरीब एरिया था जहां पे गरीब लोग रहते हैं सारे। मेरे बगल के अंदर एक बंदा रहता था वो ड्राइविंग का काम करता था, तो बगल में रहते तो थोड़ी जान पहचान तो हो ही जाती है। वो बंदे को मैं आज भी जानता हूँ और वो बंदा आज भी जो है ड्राइविंग का काम करता है। अब बताइए ड्राइविंग के काम में क्या सैलरी वगैरह रहेगा, और मैं आज एक अच्छा बिजनेसमैन बन गया हूँ। तो यहाँ पे प्रैक्टिकल चीज है कि यहाँ पे हार्डवर्क करना पड़ेगा, आपको आपका गोल दिखना चाहिए तभी वो गोल जो है अचीव होता है। तो एज ए स्टूडेंट आप जो है joint venture strategy में काम कर सकते हो एंड खुद का बजट है तो खुद का बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हो। सेकंड है जॉब करने वाले पीपल अपना बिज़नेस कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, प्रॉपरली Export import लर्न करना है। उसके बाद यहाँ पे export import business करने में थ्री टू सिक्स मंथ लगते हैं। मतलब आज आपने जॉब छोड़ दिया, आप export import business में आए तो आप यहाँ पे समझ के चलिए कि थ्री मंथ या सिक्स मंथ कोई भी रुपया नहीं आने वाला है। तो यहाँ पे आपके पास इतना बजट है कि आप थ्री टू सिक्स मंथ यहाँ पे सर्वाइव कर पाओ एंड जो है आप पॉजिटिव हो तो आप जॉब छोड़ के अपना बिज़नेस शुरू कर सकते हो। अगर आपके पास बैकअप में फंड है तो एंड आप कॉन्फिडेंट हो तो जो है अपना जॉब छोड़ के आप बिज़नेस शुरू कर सकते हो। अदरवाइज आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, joint venture strategy में काम कर सकते हो। यस, तो सबसे पहले Export import सीखिए, उसके बाद कोई मैन्युफैक्चरर को मिलिए कि मैं आपको Export करवा के दूंगा, आपको जो है प्रॉफिट का थर्टी परसेंट या फोर्टी परसेंट मुझे शेयर करना है। तो उसके साथ आपको ज्वाइंट वेंचर में काम करना है। एवरीडे आपको टू our काम करना है, आपका जॉब तो चल ही रहा है, प्लस यहाँ पे आपको जो है एवरीडे टू our काम करना है एंड Export करवा के देना है। अब यहाँ पे अच्छी बात यह है कि थोड़ा टाइम भी लगे, चलो छह महीने आपने बायर फाइंड किया, कोई बायर नहीं मिला, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपका जॉब शुरू है, इनकम शुरू है। सातवें महीने आपको बायर मिला, आपको सक्सेस मिला, आपका वहां से Export हुआ, आपको एक इनकम हुआ। अगले छह महीने आपने काम किया, आपको एक्सपीरियंस आ गया, अच्छा काम हुआ, उसके बाद आप जो है अपना बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पे जॉब वाले क्या गलती करते, सीधा ही अपना जॉब छोड़ देते, Export import में आ जाते राइट इतना नॉलेज होता नहीं है, राइट मेंटर के साथ आगे नहीं बढ़ते। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है राइट मेंटर, आपको कोई गाइड करने वाला होना चाहिए, तब जाके जो है आप आगे बढ़ सकते हो। तो अभी आपको क्या करना है, प्रॉपर Export import लर्न करना है, उसके बाद जो है ज्वाइंट वेंचर में काम करना है। एक बार आपको कॉन्फिडेंस आ जाए फिर आपको जॉब छोड़ना है, डायरेक्टली जॉब नहीं छोड़ना है। मेरे पास बहुत सारे लोग आए हुए हैं कि सर मैंने जॉब छोड़ दिया, Export import शुरू किया, दो महीना हो गया, तीन महीना हो गया, कुछ हुआ नहीं है एंड अभी मुझे डिप्रेशन हो रहा है, मुझे प्रॉब्लम हो रही है, मुझे टेंशन हो रहा है, तो क्या करूं मैं। तो यहाँ पे देखिए मेरा काम है आपको राइट इंफॉर्मेशन देना, तो आप जो है सारी चीजों को समझ के राइट मेंटर के साथ आगे बढ़िए, जिससे ऐसे प्रॉब्लम आपको नहीं आए। नेक्स्ट है housewife, कि जो मैडम घर पे रहते हैं वो Export import business कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले प्रॉपरली लर्न करना है। उसके पास उसके पास दो ऑप्शन है। अगर उसके पास बजट है तो अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, अपना कंपनी बनाएंगे, आईसी आरसीएमसी जीएसटी लेंगे एंड फिर मार्केटिंग करके बायर फाइंड करना है। दूसरा ऑप्शन है joint venture strategy. तो जो लोग housewife है उसके लिए भी joint venture strategy best है। यहाँ पे एक अच्छी बात क्या है कि मैन्युफैक्चर आपको ऑलरेडी मिल रहा है, तो बाहर जाके मैन्युफैक्चर ढूंढने का टेंशन नहीं। वरना क्या होता है, खुद का बिजनेस शुरू करते हैं तो उसमें थोड़ा मैन्युफैक्चर ढूंढना पड़ता है, वहां जाना पड़ता है, मिलना पड़ता है, वरना फ्रॉड कर देगा, बहुत सारी चीजें होती है। बट यहाँ पे जब आप किसी के साथ पार्टनरशिप कर रहे हो तो फ्रॉड वगैरह तो करेगा नहीं, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो यहाँ पे मैन्युफैक्चर मिल गया ऑलरेडी, अब क्या करना है, मार्केटिंग करना है। वो तो घर बैठे भी हो सकता है, बाहर से बात करना है, कम्युनिकेशन करना है, सैंपल मांगता है तो ऑलरेडी फैक्ट्री है, वहां से सैंपल भेज देंगे। तो यहाँ पे housewife मैडम लोग जो है जो घर पे बैठते हैं वो भी joint venture strategy में जो है काम कर सकते हैं। नेक्स्ट कैटेगरी है businessman in local. Yes, local में आप बिजनेस करते हो एंड आपको आपका बिजनेस जो है नेक्स्ट लेवल पे ले जाना है, तो आप जो है Export business स्टार्ट कर सकते हो। अब लोकल में बिजनेस करते हो तो आपका बेसिक सेटअप है, आपको बिजनेस का अंडरस्टैंडिंग भी है। देखो कोई स्टूडेंट है डायरेक्ट बिजनेस शुरू करेगा तो उसको इतना अंडरस्टैंडिंग भी नहीं रहेगा, तो आपके पास यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग है, आप मैच्योर हो, तो आप जो है प्रॉपर मेंटर के साथ आप अपना Export का बिजनेस शुरू कर सकते हो। यस, तो एज ए बिजनेसमैन आपके लिए यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका आप ऑलरेडी काम कर रहे हो तो आप जो है अपने बिजनेस को आगे ले जा सकते हो। उसके लिए दो एम्प्लॉय भी रख सकते हो, अच्छा मार्केटिंग करके अपनी प्रोडक्ट का अच्छा ब्रांडिंग करके आप अच्छा ग्लोबल बिजनेस कर सकते हो एंड Export के अंदर अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हो। देखिए Export का बिजनेस जो है वो रिकरिंग बिजनेस है, एक बार बाहर आता है तो जनरली अच्छा सर्विस देते हो, अच्छा क्वालिटी प्रोडक्ट देते हो तो बायर जो है आपसे रिपीट में गुड्स लेता है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। मैं खुद भी एक एक्सपोर्टर हूं, तो मेरे को यहाँ पे ऑर्डर जो है रिपीटेडली आ रहे हैं। क्या हो रहा है कि मेरे जो बायर जो है एग्जिस्टिंग बायर है ऑलरेडी रिपीटेड ऑर्डर दे रहे हैं और मैं नया बायर भी फाइंड करता हूँ। बट यहाँ पे ये अच्छी बात है कि अच्छा सर्विस देते हैं तो रिपीट ऑर्डर आते हैं एंड यहाँ पे कंटेनर टू कंट्री बड़े भी ऑर्डर आते हैं, तो अच्छी बात है। यहाँ पे जितना टर्नओवर बढ़ेगा उतना यहाँ पे प्रॉफिट बढ़ेगा। तो यहाँ पे Export import के अंदर अच्छी अपॉर्चुनिटी है। गवर्नमेंट का जो Export का टारगेट है 2030 तक जो है 2 ट्रिलियन का Export गवर्नमेंट को करना है। तो जहां पे गवर्नमेंट वर्क कर रही है, गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है और इंडिया के लिए एनवायरमेंट भी बहुत बढ़िया है एंड इंडियन प्रोडक्ट की पूरी दुनिया में डिमांड भी बढ़ रही है, तो ये फील्ड अच्छा है, इसमें आप काम कर सकते हो। तो फील्ड में आप काम करना चाहते हो एंड चाहते हो कि मैं आपको मेंटर करूं, मैं आपको हेल्प करूं, आप मेरा सपोर्ट चाहते हो, तो आप हमारा export import action mentorship programme को ज्वाइन कर सकते हो।
जहां पे हर एक स्टेप पे हर एक लेवल पे मैं आपको गाइड करूंगा। जहां पे हमारा 15 स्टेप का एक्शन प्लान है जिसके ऊपर आपको वर्क करना है, मैं उसमें पूरा सपोर्ट करता हूं, जिसमें लाइक प्रोडक्ट सिलेक्शन कैसे करना है, मार्केट सिलेक्शन कैसे करना है, बायर को फाइंड कैसे करना है, बायर को कन्विंस कैसे करना है, उसके बाद जो है एडवांस में पेमेंट कैसे लेना है and main logistic and documentation कैसे करना है। तो ये सारा 15 स्टेप का export import action mentorship program है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। सो आइए मिलके काम करते हैं and let's go global together. Thank you.